दोस्तो अंतराष्टी किर्केट के सबसे छोटे फॉर्मेट T20 किर्केट के प्रती किर्केट प्रिम्यू में काफी उत्सा देखने को मिलता है क्योंकि इस फॉर्मेट में बल्लेबाज काफी तेज गती से रन बनाने की कोशिज करते हैं इस फॉर्मेट में सिमित ओबर होने के वज़े से खिलाडी काफी 20 फोटक बल्लेबाजी करते हुए नजर आते हैं वैसे तो T20 किरकेट में अब तक पहुँ सी तेज पारिया देखने को मिली है लेकिन आज हम बात करने वाले हैं T20 अंतराष्टी किरकेट में सबसे तेज 50 रन बनाने वाले दुनिया के 5 बल्लेबाजों के बारे में वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकान को प्रेस करना न भोलें ताकि किरकेट से जुड़ी नई तथा पुरानी जनकारी आपको समय पर मिलता रहे T20 में सबसे तेज पचास रन बनाने वालों की लिश्ट में नमबर एक पर आते हैं भारती टीम के पुर्व मध्य करम बल्लेबाज यूराज सिंग यूराज सिंग ने साल 2007 वर्ल्ड कप के एक T20 मैच में इंगलेंड के खिलाब खेलते हुए मात्र 12 गेदों में अर्ष तक जड़ दिया था इस मैच में यूराज सिंग ने 16 गेदों में अंठाउंटरन बनाये थे ये वही मैच था जिसमें यूराज सिंग ने इंगलेंड के तेज गेदबाज इस्ट्वर्ड ब्राओड की 6 गेदों पर लगाता 6 छक्के जड़े थे यूराज सिंग की 20 फोटक बल्लेबाजी की बदावलत भारत ने यह मुकाबला 18 रनों से जीत लिया था इस लिश्ट में दूसरे बल्लेबाज हैं औस्ट्रिया टीम के मिर्जा एहसान मिर्जा एहसान ने साल 2019 में एक T20 अंतराष्टिय मैच में लक्षम बर्ग टीम के खिलाब खेलते हुए मात्र 13 गेदों में 50 जमादी थी इस मैच में मिर्जा एहसान ने 14 गेदों में एक काउन रनों की तेज पारी खेली थी अपने इस पारी के दोरान इन्हों ने 7 छक्के और 2 चौके लगाये थे ये मैच आश्ट्रिया टीम ने 149 रनों से जीत लिया था नमबर 3 T20 अंतराष्टिया में सबसे तेज 15 बनाने वाले तीसरे बल्लेबाज है न्यूजी लेंड के कोलिन मुनरो साल 2016 में मुनरों ने स्रिलंका के खिलाब खेलते हुए एक T20 मैच में 14 गेदों में 15 बनाये थे ये मैच आउकलेंड के मैदान पर खेला गया था जिसमें न्यूजी लेंड टीम ने स्रिलंका को 142 रनों के लक्ष का पीछा करते हुए इस मैच में 9 बिकेट से जीत दर्ज की थी नमबर 4 T20 अंतराष्टिया में सबसे तेज 50 लगाने वाले चोथे खिलाडी हैं सौधी अरभिया के फैजल खान फैजल खान ने साथ 2019 में कोईट टीम के खिलाब खेलते हुए मात्र 15 गेदों में अर्ष तक जमाया था इस मैच में फैजल खान ने मात्र 28 गेदों में 83 रनों की नबात पारी खेली थी जिसमें इनोंने 7 छक्के वो 7 ही चोके जमाये थे इस मैच में कोईट ने सौधी अरभिया टीम को 136 रनों का लक्ष दिया था जिसमें मात्र 3 गेट खोकर 9 अबरों में ही पूरा कर लिया गया नमबर 5 अंतराश्टी किर्केट में सबसे 53 रन बनाने वाले साई होप ने साल 2018 में बंगला देश के खिलाब 23 गेदों में 55 रनों की सांदार पारी खेली थी साई होप ने अपनी पारी के दोरान मात्र सोरा गेदों में अपना अर्शतक पूरा कर लिया था दोस्तों यह जानकारी आपको एदी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें